शुरुआत करते हैं दोस्तों आज की newspaper की। हम editorial वाले हिस्से के साथ में पहला editorial डिस्कस करने वाले हैं जो कि चाइना और ताइवान के कन्फ्लिक्ट पर आधारित है। देखिए, यदि चाइना और ताइवान के बीच में किसी प्रकार से कॉन्फ्लिक्ट होता है, ठीक है, तो इसका असर भारत के ऊपर कैसे करके पड़ने वाला है, अमेरिका की क्या भूमिका हो सकती है, साथ ही साथ में भारत को क्या चीज़ करने की ज़रूरत है, इसके ऊपर ये आर्टिकल मेनली लिखा गया है। आज के समय में देखा जाए चाइना हिंद महासागर वाले क्षेत्र में अपना दबदबा बनाते जा रहा है। ताइवान को वो अपना एक हिस्सा मानता है और ऐसा आरोप लगाया जाता है कि उसके आजू-बाजू वाले एरिया में, उसकी सोवरेनिटी वाले एरिया में वो अपनी मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट कराता है, उसको डराने धमकाने का काम करता है। तो चाइना ऐसा कर रहा है और कभी-कभी तो ऐसा भी लगता है कि भाई ये अमेरिका लोगों को उचका देता है, एक काम करो तुम उसको मारो, मैं तो हूँ तुम्हारे पीछे, तुम्हारे साथ में तो मैं हूँ। इस प्रकार के काम अमेरिका करता है। तो इस कारण से भी जो रिलेशन है देशों के ना, वो ख़राब होते हैं। India needs to in enact tougher policies to serve its own interest. देखिए, यदि इंडिया चाहता है कि मेरे खुद के इंटरेस्ट, मतलब मेरे हित में ही कोई चीज़ हो, तो इसके लिए आपको क्या करना है, थोड़ी सी टफ पॉलिसीज़ लेकर के आने की ज़रूरत है, ऐसा राइटर का कहना है। तो वो टफ पॉलिसीज़ क्या-क्या हो सकती हैं, आगे हम आर्टिकल में देखने वाले हैं। तो चीन ताइवान पर अपना दावा करते रहता है एंड और यदि आवश्यक हुआ तो बलपूर्वक द्वीप पर कब्जा करने की तैयारी भी कर रहा है, जबकि अमेरिका ने स्पष्ट रूप से संकेत दिया है कि वो संभवतः ताइवान की रक्षा करने के लिए लड़ाई लड़ेगा। और यदि हम बात करें इंडिया की, तो भारत के ताइवान को लेकर के संघर्ष करने की उतनी ज़्यादा कोई संभावना नहीं है। तो ये काफ़ी vital economic and security interest की बात करें and valuable policy levers to ensure that such a conflict never happen. यदि इस प्रकार का कोई भी संघर्ष नहीं होता है, विवाद नहीं होता है, तो इकोनॉमी की दृष्टि से, सिक्योरिटी इंटरेस्ट के हिसाब से, वैल्यूएबल पॉलिसी के हिसाब से काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। इसलिए इस संघर्ष को रोकने की हमें कोशिश करना है।
New Delhi has three main reasons to do so. नई दिल्ली के पास ऐसा करने के तीन मुख्य कारण हैं कि भाई आप यथास्थिति को बनाए रखिए। भारत और ताइवान ने 2001 के बाद से व्यापार को सात गुना बढ़ा दिया है और एक संभावित मुक्त व्यापार समझौते की अभी वो लोग तलाश कर रहे हैं। इसके अलावा Taiwanese firm power chip semiconductor manufacturing corporation ने पार्टनरशिप किया है टाटा ग्रुप के साथ में, ताकि इंडिया का पहला सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन प्लांट चालू हो सके। एक एग्रीमेंट साइन किया गया है recently to send Indian workers to Taiwan, और इसके लिए अभी आप देखेंगे श्रमिकों को ताइवान भेजने के लिए हाल ही में एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। इंडिया की जो इंडस्ट्री है, क्रिटिकल सप्लाई चेन्स है and overseas population are increasingly invested in an enduring peaceful status quo across the Taiwan Strait. कुल मिलाकर के देखा जाए, भारत के उद्योग, महत्वपूर्ण आपूर्ति श्रृंखला, विदेशी आबादी सभी ताइवान जलडमरू मध्य में स्थायी शांतिपूर्ण स्थिति में निवेश कर रहे हैं। सेकेंड नंबर की बात यह है, यदि किसी भी प्रकार से चाइनीज़ एग्रेशन होता है ताइवान के खिलाफ में, would be catastrophically costly for India. Bharat को ये महंगा पड़ने वाला है। इस प्रकार के सिनेरियो में चीन और ताइवान के साथ जो वैश्विक व्यापार है वो रुक जाएगा और ये इसका असर पूरे एशिया, पश्चिम एशिया में पड़ने वाला है। एक रिसेंट रिपोर्ट आई थी ब्लूमबर्ग स्टडी के माध्यम से, जिसमें एस्टिमेशन लगाया गया है कि जो कॉस्ट रहेगी कन्फ्लिक्ट भी, वो ग्लोबल जीडीपी का टेन परसेंट नुकसान होने वाला है। इंडिया की इकोनॉमी भी काफ़ी ग्रेटर शॉक से गुजरेगी यदि हम यूएस इकोनॉमी से तुलना करेंगे तो। And its most valuable sector from electronics से लेकर के फार्मास्यूटिकल, ये सब जगह सूखा पड़ने वाला है। वहीं चीन और अमेरिका के बीच एक लंबा सामान या लंबा युद्ध या फिर सामान्य युद्ध ताइवान से परे फैलकर कई दिशाओं में फैल सकता है। ताइवान तो घिसटेगा ही, हो सकता है और अन्य कंट्रीज़ भी इसकी लपट में आ जाएं। ऑलरेडी से देखा जाए भारत और चाइना के बीच में सीमा विवाद चल रहा है और इससे परमाणु वृद्धि का भी खतरा बढ़ सकता है। ताइवान पर संघर्ष एक ऐसी चीज़ है जिसे भारत बर्दाश्त नहीं कर सकता, खास करके जब वो राष्ट्रीय विकास के लिए स्थिरता और विकास चाह रहा है। हम सोच रहे हैं कि हमारी जो जीडीपी है बहुत तेज़ी के साथ में बढ़े और हम नंबर तीन, नंबर दो, नंबर वन पर जीडीपी के मामले में आए। तीसरे नंबर की बात यह है, इस संघर्ष के आउटकम भारत की दीर्घकालिक अंतर्राष्ट्रीय स्थिति को और भी ज़्यादा ख़राब बना देंगे।
एक limited conflict where China has relative advantages of concentrating force near Taiwan. Taiwan के किनारे अपनी मिलिट्री को लगाते जा रहा लगाते जा रहा है चाइना और इसका उसको फ़ायदा भी मिलेगा। Is also the most likely scenario to end in a Chinese victory over Taiwan and a corresponding defeat of the US and its ally. और यहाँ पर क्लियर बात है, किसी भी कंडीशन में चाइना हारने वाला नहीं है। यदि चीन युद्ध के माध्यम से क्षेत्र की प्रमुख सैन्य शक्ति के रूप में अमेरिका को विस्थापित भी कर देता है तो ये क्षेत्र की संपूर्ण सुरक्षा व्यवस्था को कमज़ोर बना देगा। अमेरिका कहता ज़रूर है कि हम आपको सिक्योरिटी गारंटी दे रहे हैं, ठीक है, लेकिन अपने सैन्य आधुनिकीकरण और मोटे तौर पर सौम्य रणनीतिक माहौल के लिए अमेरिका पर ये सारी बात निर्भर करती हैं। इसके बाद जो अरुणाचल प्रदेश की यदि हम बात करें, ठीक है, तो अरुणाचल प्रदेश हो सकता है कि अरुणाचल प्रदेश पर अपना जो दावा है चाइना और भी ज़्यादा तेज कर दे। भारत अमेरिकी सहयोगी नहीं है, लेकिन ये अपने सैन्य आधुनिकीकरण और मोटे तौर पर सौम्य रणनीतिक माहौल के लिए अमेरिका पर निर्भर करता है। आप ये नहीं कह सकते कि इंडिया जो है पूरी तरह से अमेरिका का एलाय में शामिल है, लेकिन ये डिपेंड करता है यूएस के ऊपर। मिलिट्री का यदि हमें मॉडर्नाइजेशन करना है एंड स्ट्रेटजिक इन्वायरमेंट तैयार करना है तो आज भी हम अमेरिका के ऊपर में निर्भर कर रहे हैं। इसके बाद भारत को क्या करना चाहिए, तो इसके लिए बीजिंग की जो स्ट्रेटजी है ताइवान के लिए वो यूज़ करता है पूरे तरह के इंस्ट्रूमेंट ऑफ नेशनल पावर से लेकर के इंटरनेशनल लॉ से लेकर के economic and political leverage aside from military coercion. Military के माध्यम से तो दबा ही रहा है, साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ों का भी यहाँ पर उसने ध्यान रखा है। इंडिया के पास में छः टाइप के पॉलिसी ऑप्शन हैं अपने फिंगरप्रिंट के हिसाब से यदि हम देखें तो, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय कानून का आप सहारा ले सकते हैं, ठीक है, building narrative oppose to aggression, aggression सही नहीं है ऐसे करके दुनिया को दिखाना। इसके अलावा डिप्लोमेटिक मैसेजिंग, इकोनॉमिक डी रिस्किंग है, active information operation to support Taiwanese people and military support to the US forces in the Indian Ocean. Indian Ocean में आप बोल सकते हैं कि अमेरिका को आप अपनी जो है मिलिट्री की प्रेजेंस और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं।
इस प्रकार से ये जो ऑप्शन हमारे पास में अवेलेबल है ये इंडिया के ग्रैंड स्ट्रेटजिक पोजीशन को और भी ज़्यादा आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, regardless of their impact on China Taiwan dispute. यदि इस प्रकार की पॉलिसीज़ को आप इनेक्ट कर देते हैं फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, तो क्या होगा, इंडिया के पास में और भी ज़्यादा थोड़े से विकल्प आ जाएंगे एंड हम इंटेंसिफाई कर पाएंगे स्ट्रेटजिक कंपटीशन को चाइना के साथ में। इसके अलावा इनके माध्यम से एडिशनल पैथवे मिल जाता है, एडिशनल रास्ता खुल जाता है भारत के लिए कि हम हमारे जो संबंध हैं अमेरिका के साथ में और भी ज़्यादा आगे बढ़ाएं और नेशनल इंटरेस्ट को सामने देखें। ये ऑप्शन हमें वाइडर एजेंडा प्रोवाइड करते हैं इंडियन इंटरनेशनल लीडरशिप को कि अब इंडिया ना केवल भारत ना केवल भारत में अपनी पॉलिसी बना रहा है बल्कि देश दुनिया को भी संदेश दे रहा है, specially among countries of global south. इसके बाद नेक्स्ट वाला जो editorial यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं ये डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में डब्ल्यूटीओ की बैठक हुई थी, तो इस बैठक में ट्रेड और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने को लेकर के, उसमें सहयोग करने को लेकर के कुछ एग्रीमेंट हुए हैं, लेकिन भारत को ये चीज़ पसंद नहीं आई है। उसके पीछे क्या-क्या रीज़न है और यदि भारत इस प्रकार की सोच रख रहा है तो इस सोच में भी हमें थोड़ा सा पुनर्विचार करने की ज़रूरत है। हाल फिलहाल में आप देखेंगे जो मेन मुद्दा है यहाँ पर जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस किया जाता है वो है investment facilitation for development. Shortcut में इसको आईएफडी बोला जाता है, बार-बार यही शब्द आने वाला है। तो जो one of the significant development रहा था तेरहवें नंबर की ministerial conference of World Trade Organization का, जो कि अबू धाबी में आयोजित करी गई थी, वो था non adoption of the agreement on investment facilitation for development. देखा जाए ना तो इसमें आईएफडी, आईएफडी में एक चीज़ छूट गई है, वो वाली चीज़ क्या है इसको हम आगे देखने वाले हैं। आईएफडी की सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं, इसकी क्या हिस्ट्री रही है। भारत जैसे जो देश हैं आईएफडी का विरोध करते आ रहे हैं। इसके लिए नेगोशिएशंस आईएफडी एग्रीमेंट के लिए डब्ल्यूटीओ में लॉन्च करी गई थी 2017 में on a plur Plurilateral basis by 70 countries. Plurilateral यहाँ पर बोला जा रहा है कि देखिए भाई, इसमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि खाली कुछ कुछ कंट्रीज़ या फिर पार्टिकुलर एक ही चीज़ के ऊपर फोकस किया जाए, बाकी की चीज़ में कोई ध्यान ही ना दिया जाए। तो 2017 में ही आईएफडी एग्रीमेंट के बारे में समझौता हो जाता है। ये जो संयुक्त वक्तव्य पहल है, ये एक बोला जा रहा है कि ये जो चीज़ करी गई थी वो जॉइंट स्टेटमेंट इनिशिएटिव के माध्यम से किया गया था। फिर जो आईएफडी एग्रीमेंट है इसको फाइनलाइज किया गया था नवंबर 2023 में, और आज के समय में आप देखेंगे लगभग 120 कंट्रीज़ हैं, एक सौ छियासठ है टोटल डब्ल्यूटीओ के मेंबर कंट्रीज़, इसमें से 120 more than 70% of the membership back the IFD agreement. 70% जो सदस्य हैं कह रहे हैं कि आईएफडी का एग्रीमेंट बेहतर है। This agreement aims to create legally binding provision to facilitate investment flow. तो आप ये देखिए कि जो इन्वेस्टमेंट फ्लो है उसको आप सुविधाजनक बनाइए। अमेरिका से कोई इन्वेस्टमेंट आ रहा है तो भारत को उसको सुविधाजनक बनाना पड़ेगा, ऐसा ये आईएफडी एग्रीमेंट कहता है। आईएफडी एग्रीमेंट को एज ए प्लूरीलेटरल एग्रीमेंट के तौर पर यदि हम बात करें तो अबू धाबी में ये जो 120 कंट्री हैं वो चाहते हैं कि इंक्लूड किया जाए आईएफडी एग्रीमेंट को as a plurilateral agreement within annex four of the WTO agreement. तो डब्ल्यूटीओ के अंतर्गत जो चार नंबर का एनेक्स है इसमें इसको आप शामिल कर दीजिए प्लूरीलेटरल एग्रीमेंट के तौर पर, ऐसा ये कंट्रीज चाह रहे हैं। लेकिन देखा जाए and IFD agreement as a plurilateral agreement के तौर पर 120 कंट्रीज चाहती हैं। डब्ल्यूटीओ एक मल्टीलेटरल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है। Article second three of the WTO agreement categorically allow PS, और एग्री डब्ल्यूटीओ इस चीज़ को अलाउ भी करता है, ऐसे उसके नियम कानून में लिखा है। अब यदि आईएफडी को पीए के बराबर में यदि आपने ला दिया तो जो पीएस होते हैं bind those WTO member countries that accept them and do not create right or impose obligation on the remaining member. इसमें ऐसा बोल रहा है कि भाई जो जो एक्सेप्ट कर रहा है उसी के ऊपर ये चीज़ बाइंडिंग रहेगी, जो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है उसके ऊपर ये बाइंडिंग नहीं रहेगी। इसलिए कहते हैं कि आप इसको इस कैटेगरी में डाल दीजिए। इंडिया की भी लेकिन बहुत सारी चिंताएँ हैं, आईएफडी समझौते की आवश्यकता है और इसमें कुछ कुछ चीज़ें शामिल नहीं हैं।
देखिए, इसके अंतर्गत कुछ रेगुलेटरी ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए जो कि भारत को दिखाई नहीं दे रही है, and streamline administrative procedures to bolster foreign investment flow. And कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसीजर भी होना चाहिए जिसके माध्यम से फॉरेन इन्वेस्टमेंट इनफ्लो को बढ़ाया जा सके। और भी महत्वपूर्ण तरीके से ये जो एग्रीमेंट है डज नॉट सर्टेन प्रोविज़न इसमें हमको देखने को मिलते हैं, जैसे कि मार्केट एक्सेस को लेकर के, इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन को लेकर के, इन्वेस्टर स्टेट डिस्प्यूट सेटलमेंट जैसी कोई भी व्यवस्था यहाँ पर नहीं करी गई है। आईएसडीएस की बात करें, इन्वेस्टर स्टेट डिस्प्यूट सेटलमेंट, जिसके माध्यम से foreign investors to bring treaty claims against the state admitting investment has been a contentious issue on recent year. हाल के समय में यदि देखा जाए तो मुद्दा जो लड़ाई झगड़ा है वो काफ़ी बढ़ गया है और लड़ाई झगड़े के सॉल्यूशन को लेकर के यहाँ पर कोई भी व्यवस्था हमको देखने को नहीं मिली है। इस प्रकार से देखा जाए ना तो जहाँ पर कुछ देश ही ऐसे हैं can bring legal claim against other state, it is implausible that ISDS can be part of it. अब कुछ कुछ स्टेट के ऊपर ही ये चीज़ लागू हो रही है, बाकी के ऊपर लागू नहीं हो रही है, तो ये चीज़ फिर पसंद में नहीं आती है। इंडिया के कुछ प्रिंसिपल कंसर्न्स हैं, चाहे वो इंडिया हो चाहे वो आफ्रिका साउथ अफ्रीका हो, इन्होंने काफ़ी क्रूशियल रोल अदा किया है कि जो आईएफडी एग्रीमेंट है वो डब्ल्यूटीओ की रूल बुक का हिस्सा होना नहीं चाहिए। इंडिया का जो प्रिंसिपल कंसर्न है वो दो प्रकार से दिखाई देता है। First, the question of whether investment can be part of the WTO. पहले नंबर की बात, डब्ल्यूटीओ का पार्ट इन्वेस्टमेंट है कि नहीं है। सेकेंड नंबर की बात यह है, प्रोसेस की हम बात कर रहे हैं कि आप कौन से प्रोसेस को फॉलो कर रहे हैं जिसके माध्यम से आईएफडी एग्रीमेंट आप बना रहे हैं, इसको एक डब्ल्यूटीओ रूल बुक का आप पार्ट बना देंगे। एक चीज़ का यहाँ पर और भी उल्लेख किया जाता है, वो है सिंगापुर इश्यूज़ का। तो what India think in IFD, no mandate to conduct negotiations on investment. पहले नंबर की चीज़ जो यहाँ पर दिखाई दी है, यहाँ पर कोई अनिवार्य चीज़ नहीं करी गई है to conduct negotiations on investment. Investment के ऊपर कोई निगोशिएशंस हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ये चीज़ क्लियर नहीं है।
सिंगापुर इशूज़ का मुद्दा यहाँ पर भारत की तरफ से उठाया जाता है। उसमें बोला कि भाई 2004 में डब्ल्यूटीओ के जो जनरल काउंसिल है उसने डिसाइड किया था कि जो रिलेशनशिप है ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट के ऊपर और इससे संबंधित जो बातचीत है, one of so called Singapore issues, इसका भी यहाँ पर उल्लेख किया गया भारत की तरफ से, क्योंकि इसको इंट्रोड्यूस किया गया था उन्नीस सौ छियानवे में डब्ल्यूटीओ सिंगापुर मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस में। Would not take place as part of Doha round of negotiations launched in 2001। और ये जो चीज़ है बोल रहा है कि वो चीज़ सफल नहीं हो पाई थी, क्योंकि इसकी जगह में हम देखेंगे 2001 में दोहा की बातचीत चालू हो गई थी, जिसमें बोला गया था कि any decision to launch negotiations multilaterally on issue would need to be agreed by all member. अब जब भारत राजी नहीं है, साउथ अफ्रीका राजी नहीं है, तो फिर आप कैसे ये कदम उठा ले रहे हैं। इस प्रकार से भारत एग्जाम्पल देता है, ठीक है, सिंगापुर और दोहा में जो बातचीत चली थी उसका। इसके बाद यदि हम न्यूज़ वाले हिस्से की तरफ में जाएं तो पहली जो न्यूज़ डिस्कस करने वाले हैं ये CAA से रिलेटेड है। CAA का फुल फॉर्म क्या है? सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट सरकार क्यों लेकर के आई है? सरकार चाहती है कि मुस्लिम कंट्रीज़ में अन्य धर्मों के लोगों को सताया जाता है, उनको परेशान किया जाता है, उनको मजबूर किया जाता है कि आप अपने धर्म का परिवर्तन करिए और नहीं तो फिर कंडीशन हम आपकी ख़राब कर देंगे। ऐसे लोग भारत में आकर के रह रहे हैं और उनको अभी तक नागरिकता नहीं मिली है, तो सरकार सोच रही है कि हम एक कानून लाते हैं जिसका नाम है CAA, जिसके माध्यम से तेज़ी के साथ में इनको हम नागरिकता देंगे। अब यहाँ पर ऐसा है जिसके पास में डॉक्यूमेंट्स है, लीगल है, लीगल नहीं है, उससे कोई लेना देना नहीं है, आपको नागरिकता मिल जाएगी। कौन-कौन से धर्म के धर्म के लोगों को मिलेगा इसमें? Hindu, Sikh, Christian, Buddhist, Jain and Parsi, जो कि माइग्रेटेड हुए हैं मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज जैसे कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान। और डेडलाइन रखी गई है 31 दिसंबर 2014। इसके पहले से जितने भी लोग आ चुके हैं उनको हम नागरिकता देंगे, लेकिन बाद में यदि आप आए हो तो उसके बाद हम गारंटी नहीं लेते हैं। तो 31 दिसंबर 2014 की सरकार ने गारंटी रखी है। अब लेकिन यहाँ पर इसका विरोध इतना ज़्यादा क्यों हो रहा है? दो चीज़ें हैं, एक है CAA और एक है NRC।
अब देखिए, एनआरसी के माध्यम से लोगों को भारत से बाहर निकाला जा रहा है, जो कि जिनके पास में डॉक्यूमेंट्स नहीं है, गलत तरीके से रह रहे हैं, इलीगल तरीके से रह रहे हैं, उनको हम बाहर खदेड़ेंगे। जिनके पास में डॉक्यूमेंट्स नहीं भी है तो उनको नागरिकता आपने दे दी है, लेकिन मुस्लिमों को आपने छोड़ दिए। इसका मतलब ये है एनआरसी के माध्यम से खाली मुस्लिम लोगों को आप बाहर खदेड़ने वाले हैं, इसलिए इसका विरोध हो रहा है कि CAA के माध्यम से मुस्लिमों के साथ में भेदभाव किया जा रहा है। अभी हाल फिलहाल में नई न्यूज़ ऐसी आ रही हैं। अब सरकार कह रही है कि CAA के लिए जो योग्यता का सर्टिफिकेट है वो कौन बना करके देगा। सरकार कह रही है कि आप सर्टिफिकेट लेकर के आइए, और जो सर्टिफिकेट है वो कौन देगा? वो देगा आपके धर्म का आदमी, ठीक है। तो जो प्राइस्ड होते हैं, प्राइस्ड लोग आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेंगे, पुजारी। तो पुजारी के ऊपर सब कुछ छोड़ दिया गया है। पुजारी ने बोल दिया यस तो यस, पुजारी ने बोल दिया नो तो नो। दिक्कत यहाँ पर ये हो गई है। इसके अलावा ये मैंडेटरी कर दिया गया है, अनिवार्य कर दिया है कि आपको सबमिट करना पड़ेगा eligibility certificate validating religion of an applicant, जो कि आपके धर्म को बताता है। eligibility certificate आपको सबमिट करना है। रूल्स के हिसाब से देखा जाए तो ये जो सर्टिफिकेट है ये इशू किया जाएगा लोकली रेपुटेड कम्युनिटी इंस्टीट्यूशन के माध्यम से। कहीं पर कोई मंदिर बना है, कोई संस्था बनी हुई है, वो आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेगी। इसके अलावा CAA रूल्स में इस प्रकार की अथॉरिटीज़ को नोटिफाई किया गया था, ऐसा यहाँ पर बोला जाता है। इसके बाद नेक्स्ट वाली जो न्यूज़ हम देखने वाले हैं वो ICMR, पार्टिकुलरली यहाँ पर जो lung cancer management है इसके इलाज के लिए साक्ष्य आधारित मानदंड लाने के लिए तैयार है। Currently evidence based guideline do not exist with respect to prevention, screening, diagnosis, management and palliation of, एक वर्ड यूज़ किया गया है यहाँ पर, पैलिएशन का मतलब होता है निवारण। तो एविडेंस बेस्ड गाइडलाइन अभी तक जारी नहीं करी जाती है कैंसर की रोकथाम, जांच, निदान, प्रबंधन और निवारण। यहाँ पर आपको साक्ष्य आधारित दिशा निर्देश देखने को नहीं मिलते हैं। इस तथ्य के बावजूद कि भाई फेफड़े का कैंसर भारत में सबसे आम कैंसर है, जो कुल कैंसर से होने वाली मौतों का टेन परसेंट है हमारे देश में। तो भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ICMR इस अंतर को समझते हुए अब एक व्यवस्थित समीक्षा और मेटा विश्लेषण शुरू करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। परिषद ने क्या बोला है?
The council has launched an expression of interest. Council की तरफ से लॉन्च किया गया है एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कार्यक्रम। ये रिसर्चर की तरफ से है who are interested in conducting systematic reviews and meta analysis. तो ये लोग क्या काम करने वाले हैं, सिस्टमेटिक रिव्यू लाएंगे, मेटा एनालिसिस करने वाले हैं। वहीं यदि हम डब्ल्यू एच ओ की तरफ से बात करें तो देखिए विश्व स्वास्थ्य संगठन क्या बोलता है, फेफड़े का कैंसर एक महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्वास्थ्य चिंता है जिससे वर्ल्ड लेवल पर काफ़ी संख्या में मौत हो रही है। धूम्रपान धूम्रपान आप कर रहे हैं, तंबाकू का यूज़ कर रहे हैं, सिगरेट सिगार पाइप वाला उड़ा रहे हैं धुआं, फेफड़ों के कैंसर के लिए प्राथमिक जोखिम के रीज़न है। लेकिन जो लोग धूम्रपान नहीं कर रहे हैं उन लोगों के ऊपर भी ये असर डाल सकता है। इसके अलावा वही बात यहाँ पर बोली जाती है, ठीक है, कि आप कोई सिगरेट पी रहा है उसके संपर्क में आ गए हैं तो उससे भी ये कैंसर हो सकता है। इसके बाद नेक्स्ट वर्ल्ड वाले पेज पर हम जाएं तो यहाँ पर आप देखिए भारत और भूटान के संबंधों को बताया जाता है। इंडिया ने रिलीज़ किया है 500 करोड़ रुपया की दूसरी किस्त जारी करी है। भारत ने ग्यालसुंग परियोजना से संबंधित बुनियादी ढांचे के विकास के लिए, क्या है परियोजना का नाम है, ग्यालसुंग परियोजना, भूटान को 500 करोड़ रुपया की दूसरी किस्त जारी कर दी है। This comes less than a week after Prime Minister Narendra Modi on March 23 concluded a fruitful two days state visit to Bhutan. अभी हाल फिलहाल प्रधानमंत्री मोदी भूटान गए थे, उसके बाद में यह डिसीजन लिया गया है। बोला जा रहा है कि जब उन्होंने यात्रा करी थी, उन्होंने थिम्पू को विकास की तलाश में नई दिल्ली के दृढ़ समर्थन का आश्वासन दिया था और अगले पाँच साल में इस देश को दस हजार करोड़ रुपया प्रदान करने की बात करी थी। अब ये ग्रांट है कि लोन है, अब ये चीज़ क्लियर यहाँ पर नहीं लिखी हुई है। इसके अलावा 500 करोड़ रुपए की जो पहली किस्त थी ना, इस साल की शुरुआत में 28 जनवरी को जारी करी गई थी। एक और जो न्यूज़ आई है वर्ल्ड वाले पेज से ही, यहाँ पर बोला जा रहा है कि चाइना डेवलप करने वाला है श्रीलंका के deep sea port and airport को। प्राइम मिनिस्टर दिनेश, तो बोला जा रहा है कि जो प्राइम मिनिस्टर हैं गनवार्डन ने बातचीत करी है चाइनीज़ काउंटर पार्ट के साथ में, एंड बोला जा रहा है चाइना जो है आइलैंड नेशन का बिगेस्ट बायलैटरल क्रेडिटर है and will assist Colombo's restructuring of external debt. दो काम होगा, आपके देश में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा और साथ ही साथ में आपका जो कर्जा है उसको रिस्ट्रक्चर किया जाएगा। हो सकता है समय लंबा कर दिया जाए, हो सकता है ब्याज की दर कम कर जी कर दी जाए, ऐसा यहाँ पर बोला जाता है।